एच यू एल क्यू वन के परिणाम पूर्वावलोकन। मांग में कमी के कारण वॉल्यूम में सुस्त वृद्धि की संभावना। एच यू एल क्यू वन के नतीजे। विश्लेषकों का कहना है कि एफएमसीजी कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन को कमोडिटी की ऊँची कीमतों का खामियाजा भुगतना पड़ेगा, जो कि तिमाही के अधिकांश हिस्से में उच्चतम स्तर पर थे। विषय फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स प्रमुख हिंदुस्तान यूनिलीवर एचयूएल मंगलवार द 19th of जुलाई को अपने अप्रैल जून तिमाही Q one F Y two three के परिणामों की रिपोर्ट करने के लिए तैयार है। विश्लेषकों का अनुमान है कि कंपनी 6 टू 15 प्रतिशत की वार्षिक राजस्व वृद्धि और एक तक शुद्ध लाभ में 12.6 प्रतिशत की वृद्धि। कंपनी की बिक्री में वृद्धि कीमतों में बढ़ोतरी के कारण होने की उम्मीद है क्योंकि ग्रामीण बाजारों में लगातार मांग में कमी और उपभोक्ताओं के कम कीमत की इकाइयों में गिरावट के कारण तिमाही में वॉल्यूम कम रहा। विश्लेषकों का कहना है कि एफएमसीजी कंपनी के लाभ मार्जिन को कमोडिटी की ऊँची कीमतों का खामियाजा भुगतना जारी रहेगा, जो तिमाही के अधिकांश हिस्से में उच्चतम स्तर पर थी। क्रमिक रूप से EBITDA margin 110 BPS से 23 प्रतिशत तक गिर सकता है। सालाना आधार पर इनमें 90 बीपीएस तक की गिरावट आ सकती है। इस बीच आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज को छोड़कर ज्यादातर ब्रोकरेज फर्मों को सालाना वॉल्यूम ग्रोथ 1.5 टू 3 फीसदी के दायरे में रहने की उम्मीद है, जबकि एक साल पहले की अवधि में वॉल्यूम ग्रोथ 9 फीसदी थी।